गाली वाला आया घर से कचला निकाल गाली वाला आया घर से कचला निकाल तो पूरे हजारी बाग में सुबा सुबा ये गाना बचता था कि गाली वाला आया घर से कचला निकाल लेकिन दस दिनों से ये गाना नहीं बच रहा है आपके जोहार हजारी बाग मफैज अनवर आप देख रहे हैं जुहार दारी बाग कुछ दिनों से सफाई कर्मी जो है नगर निगम के वह लताल पे हैं और हजारी बाग को लोग तो अब कश्णो का शहर भी बोल रहे हैं देख सकते हैं दीरे दीरे डेली मार्केट में कचलो का पहाल जो है वो बनता जा रहा है 20 दुकाने 50 दुकानों के सामने एक बड़ा कचलो का पहाल देखने हैं बदबु मार रहा है ज्यादा आज 10 दिन से हर्ताल पे है नगरपाली का उड़ा उठने रहा गाहाक जो आ आ रहा है नाक बंद करके आ रहा है माहक से और गाहाक का उन्जाहट से परिसान अदबु में कैसे रहा है बहुत बरदास कर रहे है जल्दी से छे सुत्र मांग पूरा किजिए सरकार से यहीं नहीं बैदन है सोया हुआ है क्या सरकार यह नगर निगम पूरा स्ट्राइक में है और आप देख सकते हैं जितने भी सफाई करमचारी हैं वो स्ट्राइक जोहार हजारी बाग मफैज अनवर आप देख रहे हैं जोहार हजारी बाग कुछ दिनों से सफाई करमी नगर निगम के वो हलताल पे हैं और हजारी बाग के लगबख सभी जहां का यह हाल है कि जो कूला कचला है जो गंदगी है वो सड़क पे आ गया है हम लोग जहां भी जा रहे हैं वो देख रहे हैं कि कूला जो है वो भारी मातरा में हर जगा फेका हुआ है कोई उठाने वाला नहीं है चौन 90 देश में लेकिन उसके बावजूद भी स्वास्त कर्मियों पर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है जिसकी वज़ासे वो लोग हलताल पे है और हलताल की वज़ासे आज अपने शेहर का हालत देखेंगे हम लोग आज पूरा हजारी बाग घूमेंगे और देखेंगे कि आखिर सच में कचला कहां तहां फेका हुआ है और हजारी बाग को लोग तो अब कचलो का शहर भी बोल रहे हैं यह वह लगो रहा है कब से यहां पे नहीं उठाया जा रहे हैं तो क्या मतलब आप लोग कैसे फिर रह रहे हैं मैंनेज के जा रहा है अलकाफुर का अपना सेप्रेट साफ करके अपना रहा जा रहा है करें लोग बहुत दिक्का दोर आगें आने के लिए जैसे कचला यहां पे हम देख पा रहे हैं डेली मार्केट में क्या रोज कचला उठाथा जी उदर में जब दो इस्टाइक नहीं उठता था पर एक के वाद संडे को नहीं उठता था चोटी चोटी के दिन था बाकी दिन स देख सकते हैं दीरे-दीरे डेली मार्केट में कचलों का पहाड जो है वो बनता जा रहा है और आगे-पीछे दुकान है इस तरह से जितने भी कच्छें हैं उठ नहीं रहे हैं तो कच्छों का पहाड के जैसा हो गया है लोग इससे बचने के लिए अपने-अपने दुकान के सामने जो हैं वो तिरपाल लाग के बच रहे हैं गंदगी बहुत ज्यादा है बद्बू बहुत ज्यादा है आप देख सकते हैं इस तरह से डेली मार्केट में जो है एक कचला का पाल यहां पर है और फिर ऐसा ही जो है धीरे-धीरे हर हर 100 मिटर के पास या फिर हर 15-20 मिटर के पास आप देख सकते हैं इस तरह का कचलों का धेर मतलब आप कह सकते हैं कि 10-20 दुकाने 50 दुकानों के सामने एक बड़ा कचलों का पहाल देखने को मिल सकता है तो यह हलत हो गया है मतलब बद्बू इतनी ज्यादा है कि आप खड़े नहीं रह पाते हैं यहां पे और इस स्ट्राइक कब खतम होता है बदबु मार रहा है जादा नहीं मार रहा है है हाँ आप कैसे इतना मजबूरी में हम लोग बैठे में सर आज 10 दिन से हर्ताल पे है नगरपाली का उड़ा उठने रहा है हाँ जो आ रहा है नाग बन करके आ रहा है महमारी का दर है क्या से सुनवाई है नहीं है नहीं हो रहा है 2018 के समय क्याश्ची सर ताल पे पहले हर दिन वुटता था जब से नगरपाली का हर्ताल पे गिया है तब से उठने रहा है ऐसा कम सकम बजार में बहुत सारा है आगे जाएगा नहीं तो और बहुत आगे पार नहीं हो पाई यह इतना बद्बू है क्या बोल रहे है आद्यसे जादा तो बाहर में थी फिकवा रहे हैं आग इसे थी कैरेंगे तो फिर दी पब्लिक को दी परिशानी हो रहा तो क्या करेगा यहान बैट पाईएगा कोई जी फिनाल वगर सब शीरकते हैं तो देख सकते हैं आप तो देख सकते हैं आप डेली मार्केट का हालत क्या है कच्छा जैसे लग रहा है कि नुमाईश में लगाया गया है कैसे रह रहे हैं इतना कच्छा के ताम महक से और गाहक का उंजाहट से परिसान है कि अधर उठेगा ये कच्छडा यहीं पताने अधर आसपास के दुकान यहां यहां तो लगबख बैयार में दो से तीन हजार दुकान तुरा बैयार का कच्छडा दस दिन हो गया है यह कच्छडा उठेवे और इसी में जो लोग है सब्जी खरीद रहे हैं बेच रहे हैं बद्बू इतनी ज्यादा है कि आप रह नहीं पाएंगे लेकिन किसी तरह से मैनेज कर रहे हैं लोग कारण यह है कि सफाई कर्मी जो है हैं वो हलताल पे हैं कुछ लोग तो यहां पर अगर बत्ती जला रहे हैं ताकि बद्बू से दूर रहा जाए लेकिन कच्छला कच्छलों का धेर जो है इतना ज्यादा है कि आप यह देखिए जब मेल मजार के सामने है कैसे कैसे इतना बद्बू में कैसे रहे हैं और बद्बू से जल से जल्ड चेज़ शुत्र म्Нहीं करें जाए देखिए क्या याउम इस स्प्रेड कि यूज कर रहे हैं तो हम लोग को तोड़ा अच्छा डीफ हो रहु है तो डेली हम लोगने दिकत ही दिकत है जल्दी और कि लोग यहां पर रहने ही पारे और जिनकी दुकान है यहां पर है वो कैसे रहते होंगे आप सोचिए तो हालत बहुत गंबीर है डेली मार्केट की केश्टों का पहाल जगा जगा पे देखने को मिल रहा है है तो हम लोग नगर निगम में आ गया है और आप देख सकते हैं यह जो है जारकन राज लोकल बॉड़ीज एम्प्लॉईज फेडरेशन इसके जो अध्यक्ष है चुम्मू राम जी उनके अध्यक्ता में जो है यह नगर निगम पूरा इस्ट्राइक में है और आप देख सकते हैं जितने भी कर मंचारी है वWe और उसको लेकर जितने भी यह समान है, समागरी है, जितने भी यंत्र हैं, जिससे साफ किया जाता है नगर निगम को, वो पूरा यहाँ पर पड़ा हुआ है, चाहे वो टिपर वैन हो, चाहे वो ट्रैक्टर हो, चाहे वो बुल्डोजर हो, या फिर आप देख सकते हैं, जेसी भी टिपर वैन है, वो सारे जो है, घूमते रहते से शहर में, गाली वाला आया, घर से कचला निकाल, गाली वाला आया, घर से कचला निकाल, तो पूरे हजारी बाग में सुबा सुबा यह गाना बचता था, कि गाली वाला आया, घर से कचला निकाल, लेकिन दस दिनों से य इतने भी सफाई कर्मी है नगर निकम के सब स्ट्राइक में और उनका गालिया आप देख सकते हैं जिस पे गाना बचता था चुंगा लगा हुआ है वो यहां पे रुका हुआ है कारण यह है कि इनकी कुछ दिमांड से उनको पूरा नहीं किया गया और तारा लगा दिया गया में साथ एक वैक्ति हैं यहां पर जो नगर निकम से जुड़े हैं उनसे जानेंगे कि क्या मेजर जो डिमांड है जिसके वएसे यह लोग स्ट्राइक पहले बात तो हम लोगा 10-15 साल लिए उससे पहले ज्यादा 20 साल तक बहुत कि सफाय करमचारी लोग जो टंपरूरीम का परमंड करें उसका पहला मांगे कि परमंड किया जाए दूसरी बात है कि हमारे सफाय करमचारी लोग का पैसा आता था परमंड का उसमें सरकार उस 70% देती थी बाकिवाद इस परसेंट सरी यहां से होता है तर ना गर निंगम दोरा उभी बंद कर दिया गया साथ 20% अभी करा उसका है और हम लोगा एंद करता है हर मेरा um डिकार नहीं बन पाया है और शहीं है पूरा पूरा हाल है तो इस तो क्या आप लोग से कोई मिलने आया को आशवाशन मिला कुछ ऐसा हुआ उनके द्वारा भी बहुत परतिक से अब लोग के साथ में हैं आप लोग के मदद करेंगे जहां तक होगा वाप अब लोग को हम बढ़के मदद करेंगे नए नगर आउता है तो लग रहा है कि एक दो दिन में स्ट्राइक तूट जाएगा है लेकिन हम लोग का मांग जो अगर होता है मांग पूरी होती तो हम लोग की चाहिए इतना बड़ा गाली एतना यह है पूरा नगर निगम में साफ पूरा नगर नगम करमी और वो सिफ सफाय के लिए रखे सफाय यह सफाय के लिए रखे नगर निगम नगर कचला उठाते थे जिनका डायत्व था ये करने का और अगर अभी नहीं उठा रहे स्ट्राइक पहते हैं आप शहर का क्या हाल है सबसे पहले तो सबसे ज्यादा जो महत्व है वो इनहीं देना चाहिए क्योंकि सफाई कर्मी अगर नहीं रहेंगे तो आपका शहर कैसा होगा व कब नगर निगम का जो इस्ट्राइक है वो तूटता है और सफाई कर्मी फिर से अपने दाइत्व को जाते हैं और हजार बागों का शहर हजारी बाग को फिर से हजार बागों को जैसा बनाते हैं कि अधर बादे मोस्टक्वराइब नहीं कर्मी डुर्टता हैं यहीं पादे हैं